हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं difference between rigid pavement and flexible pavement कि दोनों में क्या डिफरेंस है। सारी बातें को हम लोग डिटेल में करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूँ।
सो, बात कर रहे हैं दोस्तों unacademy द्वारा अभी नए बैचेस स्टार्ट किए जा रहे हैं। जो लोग भी गेट और ईएससी 2022-23 की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। कौन सी डेट से? 22 दिसंबर 2021 से। यहाँ पर आपको सब ब्रांच के लिए अलग अलग बैचेस स्टार्ट किए जा रहे हैं, mechanical, civil, electrical, C S I T, chemical, E C, ठीक है। तो आप इनके अंदर एनरोल कीजिए या प्लस या फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अगर आपको लेना है तो लीजिए, और उसमें अगर मेरा कोड यूज़ करेंगे आप MOHANDANGI10 तो आपको इंस्टेंट 10% ऑफ देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं 22 दिसंबर से, ये आप ध्यान रखें। दोस्तों unacademy के पे आपको एक चीज़ चैंपियन स्पीक करके एक प्रोग्राम दिखता है। उस प्रोग्राम के अंदर क्या होता है, वहाँ पर जो भी अच्छे रैंकर्स होते हैं या टॉपर्स होते हैं engineering फील्ड्स के, वो आते हैं, अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करते हैं और अपनी स्ट्रेटेजी बताते हैं जो कि आपको भी चैंपियन बनने में मदद कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों unacademy पर जो एक रेस ए हैंड करके ऑप्शन है, जैसे कि आप ऑफलाइन क्लास में हाथ खड़ा करके डाउट पूछ सकते हैं, यहाँ पर भी आपको वो फीचर्स देखने को मिलेंगे। और उसके बाद में आपको यहाँ पर वन टू वन इंटरेक्शन अगर चाहिए तो दोस्तों उसके लिए आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन होता है कि अगर आपको चाहिए कि एक आपके ऊपर कोई मेंटर बैठा रहे, आपको गाइड करे कि आपकी इस पर्टिकुलर टॉपिक में कमी है या आप ये कर सकते हैं, ठीक है, आप में कहाँ लेक कर रहे हैं, उस लेक को अगर आपको कोई बता सकता है तो वो यहाँ पर आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको वन टू वन इंटरेक्शन मिलता है, ठीक है। आप अपने डाउट पूछ सकते हो, क्लेरिफाई कोई भी कंसेप्ट को आप क्लेरिफाई कर सकते हो, लाइव मॉनिटरिंग सेशन वहाँ पर आपके साथ होता है, ठीक है। तो ये आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के फीचर्स। दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें हम तो unacademy के अंदर अगर आप दो टाइप के सब्सक्रिप्शन है, प्लस है और आइकॉनिक है। अगर प्लस लेते हैं तो आपको सारे फीचर्स मिलेंगे। आइकॉनिक में एडिशनल फीचर्स ये होता है कि यहाँ पर आपको एक मेंटर दिया जाता है और ये सारे फीचर्स आप स्पेशल क्लास के देख सकते हैं। आप प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने के लिए मेरा कोड ज़रूर यूज़ करें, वो आपको 10% ऑफ।
सो स्टार्ट करते हैं कि क्या-क्या डिफरेंस है flexiblepavement के अंदर और rigidpavement के अंदर। दोस्तों सबसे पहली बात मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि जो flexiblepavement है इसके अंदर जनरली हमको चार लेयर्स देखने को मिलती है, that is subgrade जो कि एग्जिस्टिंग सॉइल होती है, फिर सब बेस कोर्स होता है, उसके बाद बेस कोर्स आता है, देन सरफेस कोर्स होता है। लेकिन रिजिड के अंदर दोस्तों हमको सबग्रेड देखने को मिलता है, जो सब बेस कोर्स होता है ये रिजिड में एब्सेंट होता है और उसके बाद में हमको सीधे सरफेस कोर्स देखने को मिलता है। मतलब कि सब ग्रेड कोर्स हो जाएगा, फिर यहाँ पर बेस कोर्स आ जाता है, देन उसके बाद हमारा सरफेस कोर्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो सबसे बड़ी बात है फ्लेक्सिबल और rigidpavement में कि फ्लेक्सिबल के अंदर हमको जनरली चार लेयर्स देखने को मिलती है, लेकिन रिजिड के अंदर हमको तीन ही लेयर्स देखने को मिलती है, that is subgrade, base course and surface course. Clear है ये चीज़ मेरे ख्याल से। अब हम लोग डिफरेंस देख लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले फ्लेक्सिबल की बात करेंगे हम फर्स्ट कॉलम के अंदर, एंड देन हमारे पास रिजिड है। दोस्तों जो फ्लेक्सिबल होता है इसकी इनिशियल कॉस्ट कम होती है, ठीक है। क्या बोला, flexiblepavement की इनिशियल कॉस्ट कम होती है और वहीं रिजिड की ज़्यादा होती है। रिजिड की जो इनिशियल कॉस्ट होती है ज़्यादा होती है क्योंकि इसके अंदर जनरली मान सकते हैं हम स्टील यूज़ होती है और स्टील बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, साथ में सीमेंट यूज़ होती है। लेकिन flexiblepavement के अंदर दोस्तों हम टार का यूज़ करते हैं या फिर बिटुमिन का यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो फ्लेक्सिबल के अंदर जो व्हील लोड है वो ग्रेन टू ग्रेन ट्रांसफ़र होता है, मतलब कि ग्रेन टू ग्रेन ट्रांसफ़र होता है। कॉन्टैक्ट एरिया, जैसे कि अगर मैं आपको बना के बताऊं तो मान लो ये हमारे कुछ ग्रेन्स है, इन ग्रेन टू ग्रेन ट्रांसफ़र यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। लोड ट्रांसफ़र जो हो रहा है ग्रेन टू ग्रेन हो रहा है, लेकिन रिजिड के अंदर स्लेब एक्शन होता है, मतलब जो लोड ट्रांसफ़र होता है अगर सेटल होगी तो ये पूरी की पूरी क्या होगी, स्लेब सेटल होती है, डिफॉर्म होगी। यहाँ पर एक एक ग्रेन्स क्या होते हैं, सेटल होते हैं या डिफॉर्म होते हैं। मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। सेकंड क्लियर हुआ। थर्ड बात करें इसकी तो हैव लो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ। क्या बोला, जो हमारा क्या, जो हमारा flexiblepavement है इसके अंदर फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ कम होती है। दोस्तों फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ को ही हम लोग क्या बोलते हैं, बेंडिंग स्ट्रेस भी बोल देते हैं। क्या बोला, बेंडिंग। बेंडिंग स्ट्रेस इसके अंदर कम होती है, बेंडिंग स्ट्रेंथ कम होती है किसके अंदर, flexiblepavement के अंदर। लेकिन दोस्तों जो हमारा रिजिड है, रिजिड के अंदर सफिशिएंट फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ होती है, ये आसानी से डिफॉर्म नहीं होता है, ये आसानी से बेंड हो जाता है फ्लेक्सिबल, लेकिन रिजिड नहीं होता क्योंकि यहाँ पर स्लेब एक्शन होता है और फ्लेक्सिबल के अंदर ग्रेन एक्शन हमको देखने को मिलता है, ग्रेन टू ग्रेन मैकेनिज्म। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ कि जो फ्लेक्सिबल है ये लेस ड्यूरेबल है, वहीं हमारे जो rigidpavement होते हैं मोर ड्यूरेबिलिटी होती है, ज़्यादा टाइम तक ये चलते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये चारों पॉइंट अभी तक आपको क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो जो flexiblepavement है वो हमारे शॉर्ट सर्विस होती है या शॉर्ट लाइफ होता है, यूजुअली 15 ईयर्स। ये भी मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ। प्रैक्टिकल लाइफ जो अगर प-, देखते हैं हम flexiblepavement की तो ये हर साल ख़राब हो जाते हैं, लेकिन एक यूजुअली जो माना गया है वो आपकी है 15 ईयर्स। और rigidpavement की अगर लॉन्ग लाइफ सर्विस होती है जिसको हम मोर देन 30 ईयर्स अज्यूम कर कर चलते हैं, इतना ये rigidpavement भी नहीं चलते, लेकिन अजम्पशन है इतना चलना चाहिए, एक आइडियल केस है ये, ठीक है।
नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों flexiblepavement के अंदर कोई भी जॉइंट्स नहीं होते हैं। क्या बोला? कोई भी जॉइंट्स प्रोवाइड नहीं किए जाते flexiblepavement के अंदर। लेकिन आपने जब rigidpavement देखा होगा तो rigidpavement के अंदर हम लोग जॉइंट्स प्रोवाइड करा रहे हैं। अब सवाल आता है जॉइंट्स क्यों प्रोवाइड कराते हैं? दोस्तों जॉइंट्स हम लोग प्रोवाइड कराते हैं एक्सपांशन के लिए, ठीक है, या फिर हम बात करें एक्सपांशन हो गया, कॉन्ट्रैक्शन हो गया, इनके लिए यहाँ पर जॉइंट्स प्रोवाइड कराते हैं। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि क्या कि हमारे जो rigidpavement है इसके अंदर हम लोग स्टील का यूज़ कर रहे हैं, स्टील का यूज़ करते हैं। तो स्टील क्या होती है, टेम्परेचर बढ़ने के हिसाब से क्या होती है, एक्सपांड होती है या फिर कॉन्ट्रैक्ट होती है टेम्परेचर घटने के हिसाब से, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी। तो ये स्टील के एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन को कम करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पर जॉइंट्स प्रोवाइड कराते हैं। मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको क्लियर हो गई अब, ठीक है। तो क्या बोला गया कि flexiblepavement के अंदर जॉइंट्स की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन यहाँ पर rigidpavement के अंदर जॉइंट ज़रूरत होती है। मैंने बताया क्यों, क्योंकि एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन के लिए वहाँ पर जॉइंट्स प्रोवाइड कराना ज़रूरी है, नहीं तो वहाँ पर हमको बेंडिंग देखने को मिल जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें have many layers of material, flexible के अंदर बहुत ज़्यादा ही लेयर्स होती है मटेरियल की, अलग-अलग दो तीन कोट के अंदर हम flexiblepavement बनाते हैं। लेकिन दोस्तों रिजिड के अंदर हमको केवल एक ही लेयर देखने को मिलती है जो कि स्लैब होती है ऊपर जो रखी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पर फ्रिक्वेंट रिपेयरिंग की ज़रूरत होती है। जो फ्लेक्सिबल है, flexiblepavement में आपको टाइम टू टाइम बहुत जल्दी जल्दी रिपेयरिंग करानी होती है, मतलब कि रिपेयरिंग आपको हर साल करानी पड़ती है, तब जाके flexiblepavement हमारे लॉन्ग टाइम तक चल पाएंगे। लॉन्ग टाइम मतलब इसकी जो लाइफ पीरियड है तब तक। लेकिन रिजिड के केस में हमको फ्लेक्सिबल जो फ्रिक्वेंट रिपेयरिंग है उसकी ज़रूरत नहीं है, मतलब यहाँ पर रिजिड में हम फ्लेक्सिबल हो सकते हैं रिपेयरिंग के केस में, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें flexiblepavement के अंदर तो high repairing and maintenance cost. दोस्तों यहाँ पर रिपेयरमेंट के लिए जो होता है फ्लेक्सिबल के अंदर ये बहुत ज़्यादा ही हाई रिपेयरिंग और मेंटेनेंस कॉस्ट हमको देखने को मिलता है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें रिजिड के केस में तो रिजिड के अंदर हमको low repairing and maintenance cost pay करना होता है। तो मेरे ख्याल से ये डिफरेंस भी अब आपको क्लियर हो गए होंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे किसी भी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं तो आपको वहाँ पर ये लिखना होगा। कुछ और डिफरेंस मैं आपको बताता हूँ। तो डिफरेंस क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि जो flexiblepavement हमारे हैं, flexiblepavement को जब हम लोग डिज़ाइन करते हैं तो दोस्तों इसको सबग्रेड की स्ट्रेंथ पर डिवाइड किया, मतलब डिज़ाइन किया जाता है। सबग्रेड क्या हो गया, सबसे नीचे हमारा होता है क्या, सबग्रेड, ठीक है, उसके ऊपर हमारा आता है सब बेस, ठीक है, फिर हमारा आता है क्या base course, then surface course. तो ये सारी लेयर्स हमारी होती है किसके अंदर, pavement के अंदर। तो जो flexiblepavement है सबसे नीचे वाली जो कि पहले से ही एग्जिस्टिंग लेयर है उस पर डिपेंड करता है, उसकी स्ट्रेंथ के हिसाब से इसको design किया जाता है। I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। और वहीं अगर हम लोग बात करें रिजिड को, तो रिजिड को हम फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ के बेसिस पर design करते हैं। फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ मतलब कि बेंडिंग स्ट्रेंथ पर, ठीक है। नेक्स्ट अगर इसमें बात करें दोस्तों कि यहाँ पर temperature variation do not produce stresses. Flexible के अंदर टेम्परेचर का कोई, टेम्परेचर वेरिएशन की वजह से कोई भी स्ट्रेसेस यहाँ पर डेवलप नहीं होती। लेकिन हमारे रिजिड के केस में क्या, रिजिड के केस में यहाँ पर अलग-अलग टाइप की स्ट्रेसेस डेवलप होती है। जैसे कि मान सकते हैं हम लोग क्या कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस हो गई, क्या यहाँ पर कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस डेवलप हो सकती है, टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप हो सकती है, किसके अंदर, रिजिड के अंदर। नेक्स्ट और लास्ट जो है बट नॉट लीस्ट, वो क्या कहता है कि deformation in subgrade is transferred to the upper layer. मानो कि ये सब ग्रेड है, नीचे नीचे वाली जो लेयर है इसके अंदर कोई भी डिफॉर्मेशन आया तो ये डिफॉर्मेशन ऊपर वाली लेयर जो है यहाँ पर सब बेस है, इस सब बेस को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। मतलब कि अगर मेरी सब ग्रेड डिफॉर्म हो गई तो ये सब बेस को भी डिफॉर्म कर देगी। समझ पाए कि सिंपल सा ये बात है, फ्लेक्सिबल के केस में अगर हमारी बॉटम मोस्ट लेयर ख़राब हो गई तो ये पूरे ऊपर वाली लेयर्स को भी ख़राब कर देती है, ठीक है। लेकिन रिजिड के अंदर क्या होता है, deformation in subgrade is transfer to the subsequent layer. मतलब देखो कि ये रिजिड के केस में ये मान लो ये रोड था, ये सब ग्रेड अगर मेरी ख़राब हुई तो सब ग्रेड क्या करेगा, इससे ऊपर वाली को ट्रांसफ़र कर देगा और इससे ऊपर जो लेयर रहेगी उसमें कोई भी इसका इफेक्ट हमको नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन फ्लेक्सिबल में क्या हो रहा था कि ये सब ग्रेड में अगर कोई डिफॉर्मेशन हुआ तो ये सबसे ऊपर वाली जो है अपर लेयर को भी, सारी अपर लेयर को डिस्टर्ब कर देता है, क्योंकि यहाँ पर ग्रेन एक्शन देखने को मिलता है या ग्रेन मैकेनिज्म देखने को मिलती है। वहीं रिजिड के अंदर हमको स्लैब एक्शन देखने को मिलता है, इसलिए ऊपर वाली लेयर्स को ज़्यादा ट्रांसफ़र नहीं होता है। जो जहाँ लेयर हमारी डिफेक्टेड है या डिफॉर्म्ड है जस्ट उससे ऊपर वाली ही इसको रोक लेती है। मेरे ख्याल से अब ये सारे डिफरेंस आपको क्लियर हो गए होंगे जिसको हमने डिस्कस किया। मैं एक बार कंक्लूड कर देता हूँ, ये सारे क्या है डिफरेंसेस है जो कि आपको पता होने चाहिए। देख सकते हैं आप। एक और डिफरेंस अगर मैं बताना चाहूँ दोस्तों यहाँ पर आपको, जो कि क्या है कि flexiblepavement में जो थिकनेस वगैरह है और rigidpavement के अंदर जो थिकनेस है, इनके लिए अलग-अलग मेथड्स है जिनको हम लोग यूज़ करते हैं। उन मेथड्स के बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। सो अगर वीडियो अच्छी है, इन्फॉर्मेटिव है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.